हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चौधरी हाजिर हुआ हूं आपके लिए आज कुछ वैकेंसीज लेकर के। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं, पर होता क्या है हमारे साथ, हम जॉब इजीली कर नहीं पाते हैं। हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है, हमें बहुत धक्के खाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हमेशा की तरह मैं ये बात आपसे जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो में कि जो भी वैकेंसीज मैं आपको बताता हूं, इन वैकेंसीज में मैं किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। मेरी ये वैकेंसीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं ताकि मैं इस देश में से, इस समाज में से बेरोजगारी को खत्म करने में अपना एक अहम रोल अदा कर पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कहीं ना कहीं रोजगार दिला पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त भूखा नहीं सोना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिलना चाहिए। और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूं कि प्लीज गलत कंसल्टेंट्स के चक्कर में मत फंसा करो। बहुत सारे आप भाई बहन दोस्त पांच पांच हजार दस दस हजार कंसल्टेंट्स को देकर के आ जाते हो एडवांस में, उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टेंट्स के आगे पीछे घूमते हैं, उनके चक्कर मारते हैं, उनको कॉल्स करते हैं, उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है। और होता क्या है कि आपकी कॉल्स भी पिक नहीं की जाती हैं और लास्ट में हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। कई बार तो मेरे बहुत भाई बहनों दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उनके करियर को बर्बाद किया जाता है। हम बनना अकाउंटेंट चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी अकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है, रिसेप्शनिस्ट। हम बनना इंजीनियर चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है, टेलीकॉलर। सो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो, आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है। ये नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आप कोई भी नौकरी कर लेंगे। जस्ट सबसे पहले अपना पैशन देखा करो, आपका जो पैशन है उसी की तरफ जाओ। अगर आप अपने पैशन को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी। और हां, जो भी वैकेंसीज मैं आपको बताता हूं, अगर आपको लगता है आपने पांच दिन देखा, दस दिन देखा, पंद्रह दिन देखा, आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है, तो आप एक काम जरूर किया कीजिए, मेरे इन वीडियोस में, मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस होते हैं जो बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस भी बनाऊं।
कई बार क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाहते या हम निकाल ही नहीं पाते हैं। हम करना कुछ और चाहते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं। कुछ लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, बने बिजनेस के लिए होते हैं, उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं। मैं ऐसी रिसर्च करके, बुक्स पढ़ के ऐसे बिजनेस के बारे में बताता हूं जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर लो इन्वेस्टमेंट के साथ भी कारोबार कर सकते हैं। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए, हो सकता है आपका पैशन बाहर निकल आए। अब आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज नहीं है तो प्लीज इन वैकेंसीज को आगे शेयर जरूर कर दिया करो। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बच जाए। हो सकता है आपके शेयर से कोई दो वक्त की रोटी का मुताज है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वजह से। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, हो सकता है किसी की जिंदगी बना पाओ और आपको दुआ मिलेगी उसके बाद। और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको क्या करना है इन Jobs के लिए, मैं आपको फोन नंबर और ईमेल आईडी डायरेक्ट नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये पंद्रह दिन के बाद देखते हैं, पहली बार देखते हैं, महीने के बाद देखते हैं और इतने में ये जॉब फिल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है। तो आपको लेटेस्ट वैकेंसीज के लिए क्या करना है, आपको मेरे Telegram number nine triple eight double three double zero six eight पर एक हेलो सेंड करनी है। आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मोबाइल ऐप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा phone number nine triple eight double three double zero six eight share करना है। सिक्स एट सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंड करना है। जैसे ही हेलो सेंड करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा। लिंक आने के बाद आपको वैकेंसीज दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें डायरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं, डायरेक्ट ईमेल आईडीज भी होती हैं। और एक और बात, कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आए, क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं, एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं, तो जैसी vacancy आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूं। तो कई बार बाद में पता लगता है कि वो भी एक कंसल्टेंट था, और अगर कंसल्टेंट था और आप उनको कॉल करते हो और अगर आपसे पैसे मांगे जाते हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने एडवांस में किसी को नहीं देना है। और आपसे एक और बात भी शेयर करूंगा, कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं, बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैं कभी भी Jobs के लिए, इन प्लेसमेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी एडवांस या कोई भी लास्ट में पैसा, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूं। मेरी ये वैकेंसीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। मेरी ये वैकेंसीज सोसाइटी के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूं। जस्ट आप सबके लिए, मेरे भाइयों के लिए एक हेल्प रहती है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज की वैकेंसीज।
ये रही। सो, हमें एक ऑफिस में एक कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए। फ्रेशर हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। टाइमिंग्स आपकी नाइन टू फाइव की रहेंगी। सैलरी आपको नाइन थाउजेंड पर मंथ प्लस मिल जाएगी। आपके पास कंप्यूटर ऑफिस प्रोडक्टिविटी की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद हमें एक लैब में एक लैब टेक्नीशियन चाहिए। आपको कम से कम छः महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो वो फ्लेक्सिबल रहेंगी। आपको मॉर्निंग शिफ्ट भी करना पड़ सकता है, आपको इवनिंग शिफ्ट में भी काम करना पड़ सकता है। सैलरी आपको थर्टीन थाउजेंड पर मंथ प्लस मिल जाएगी। उसके अलावा हमें एक कंपनी में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के अंडर एक अकाउंटेंट चाहिए। उसमें आपको कम से कम छः सात महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स जो हैं वो मौके पर ही डिस्कस की जाएंगी। सैलरी आपको फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ प्लस मिल जाएगी, पर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छे होने चाहिए। आपको टैली की, आपको बिजी की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद हमें एक स्कूल में एक लाइब्रेरियन चाहिए। आपके पास एक्सपीरियंस है कोई इशू नहीं है, नहीं है तब भी कोई इशू नहीं है। आपने पर कम से कम एमलिब जरूर कर रखी हो। टाइमिंग्स की बात करूं तो वो आपकी वही रहेंगी, स्कूल वाली ही जो स्कूल में रहती हैं, मॉर्निंग टू आफ्टरनून। उसके बाद सैलरी की बात करूं तो वो फोर्टीन थाउजेंड आपको पर मंथ मिल जाएगी, पर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए। कंपनी में हमें एक असिस्टेंट मैनेजर चाहिए। आपके अगर मैं रोल्स की बात करूं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करूं, तो अगर आप बिल्डिंग मटेरियल इंडस्ट्री से संपर्क रखते हो, का, उसका कोई एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफरेंस दी जा सकती है। You will have to generate and manage sales. इसके अलावा आपने आर्किटेक्ट्स के साथ काम करना है, कारपेंटर्स के साथ काम करना है, आपने फैब्रिकेटर्स के साथ काम करना है, बिल्डर्स के साथ काम करना है, इंटीरियर डिजाइनर्स के साथ आपने काम करना है। इसके अलावा आपको इस काम की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। आपने रिटेल और प्रोजेक्ट सेल टारगेट्स पे दोनों को अच्छे से डिलीवर करना है, मैनेज करना है। जो भी पाइपलाइन में इंक्वायरीज होती हैं उनको आपने मल्टीप्लाई करना है, उनको डीलर्स के साथ, कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ, फैब्रिकेटर्स के साथ, आर्किटेक्चर्स के साथ, कारपेंटर्स के साथ आपको क्रिएट करना है, मैनेज करना है अच्छे से बिजनेस के लिए रिलेशनशिप। इसके अलावा आपको ये लगा लो कि इतनी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए कि डिपेंड करता है आपके एक्सपीरियंस पर। आपने बैचलर्स डिग्री कर रखी हो, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा हो, इसके अलावा बिल्डिंग मटेरियल इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस होना चाहिए, एक रिजल्ट ओरिएंटेड और टीम प्लेयर होने चाहिए, मिनिमम तीन से चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
इसके अलावा आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, क्विक लर्नर होने चाहिए, कॉन्फिडेंट होने चाहिए। टाइमिंग्स एंड सैलरीज दोनों डिस्कस किए जाएंगे इंटरव्यू के टाइम पर। सो ये थी जी आज की कुछ वैकेंसीज। अगर आपको लगता है आपके मतलब की हैं तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज नहीं हैं तो प्लीज़ इन वैकेंसीज को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपके शेयर से हमारे किसी भाई बहन दोस्त को रोज़गार मिल जाए। Thank you so much guys. मुस्कुराते रहो और मुस्कुराहट देते रहो। Thank you.